जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला आप सबकी डिमांड पर आज मैं लेके आया हूं मैक्सिमम एंड मिनिमम पूरा फुल कॉन्सेप्ट एक वीडियो में और आपके सामने। स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। पहले बेसिक समझो। बेसिक में क्या है मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे sine theta, cos theta, sine two theta, sine three theta, cos three theta, इस टाइप से, यानी एन की वैल्यू एक दो तीन कुछ भी हो और इस पैटर्न पे वैल्यू हो, ठीक है। तो याद रखना मैक्सिमम इसका प्लस का वन होता है और मिनिमम इसका माइनस वन होता है। बढ़िया से अच्छे से याद रखिएगा। अब जैसे यहां पर एक एग्जाम्पल है कि सर इसका मैक्स और मिन, तो मैक्सिमम वैल्यू साइन थीटा की प्लस वन होती है और मिनिमम माइनस वन, तीन और एक चार होता है और तीन में से एक कम कर दोगे तो दो होता है। जो बड़ा है वही मैक्सिमम है, जो छोटा है वही मिनिमम है। मुद्दा खत्म, आगे चले। फिर यहां पर देखिए लिखा है sine square theta cos square theta, फिर sine square n theta cos square n theta. दोस्तों यहां एक बात याद रखना कि एन की वैल्यू चाहे वन हो चाहे टू हो थ्री हो एंड सो ऑन, अगर स्क्वायर फॉर्म में है तो मैक्सिमम प्लस वन होता है और मिनिमम जीरो होता है। क्या होता है? मैक्सिमम प्लस वन मिनिमम जीरो होता है। मोटा मोटा सबको याद करना है। अब जैसे हमसे कहता है इसका मैक्स या मिन बता दो, तो मैक्सिमम इसका प्लस वन होता है, मिनिमम जीरो, दो और एक तीन होगा और दो और जीरो दो होगा। जो बड़ा है वो मैक्सिमम, जो छोटा है वो मिनिमम। अब ये एक इंपॉर्टेंट है वेरी वेरी सर क्या, अब यहां पर देखो कह रहा है seven plus sine alpha cos beta का मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू बता दो। बच्चों यहां जानबूझ के रखा है, एक्चुअल में क्या है कि ये अल्फा है ये बीटा है, ये दोनों इंडिपेंडेंट है, ये एक दूसरे पे डिपेंड नहीं कर रहे हैं। जब भी ऐसा हो अल्फा बीटा गामा, अब अगर मैक्सिमम कह दे तो साइन की मैक्सिमम वैल्यू प्लस वन होती है, कॉस की भी मैक्सिमम प्लस, क्योंकि ये अलग समुदाय का है, ये अलग, रिलेटेड नहीं है। सात आठ नौ, तो इसका मैक्स हो गया नौ। अब मिन बोल दे तो साइन की मिनिमम वैल्यू होती है माइनस वन, कॉस की भी मिनिमम वैल्यू माइनस वन, सात ये, तो ये पांच हो जाएगा, ये मिनिमम हो जाएगा। जानबूझकर ये एग्जाम्पल रखा है जो आप सीखें, ठीक है। अब टाइप वाइज पढ़ते हैं।
नहीं अभी आएगा टाइप वाइज, पहले इसको याद करना होगा, थोड़ा सा लेवल का पढ़ाना पड़ता है क्योंकि बच्चा अच्छा होता है। देखो यहां लिखा है तीन पावर पांच पावर, आप सात नौ कर दो। इसको लिखने का उद्देश्य क्या था, ऑड पावर, हिंदी में इसे विषम कहते हैं। अगर साइन की पावर विषम है और कॉस की पावर विषम है, अब ये नहीं कि तीन है पांच हो, एक तीन हो या कुछ भी हो, या पावर सात सात हो, नौ नौ हो, मतलब ऑड पावर हो, विषम पावर, और ऐसा दिखे तो मैक्सिमम प्लस वन, मिनिमम माइनस वन। अब ये इवन पावर है, दो आठ का मतलब ये अलग अलग लिखा है, ये इसलिए कि समझो इवन ऑड क्या होता है, कि ये नहीं साइन स्क्वायर हो, साइन की पावर चार हो, छह हो, तो ये इवन पावर है। अगर इवन पावर है तो मैक्सिमम प्लस वन होता है और मिनिमम जीरो होता है। अब यहां पावर एक एक है, एक एक का अर्थ ये हुआ ऑड पावर है, एक एक का अर्थ ये ऑड है, तीन तीन हो, सात सात हो, या तीन इसमें पांच इसमें, उससे मैटर नहीं है। मतलब टेन और कॉट की पावर अगर विषम है तो मैक्सिमम प्लस इंफिनिटी और मिनिमम माइनस इंफिनिटी होता है। अब ये इवन पावर है, इसका अर्थ क्या हुआ, इवन पावर है, और जहां बच्चा इवन पावर यानी सम पावर है तो मैक्सिमम तो प्लस इंफिनिटी, मिनिमम जीरो हो जाएगा। और ये सेक और कॉसेक थीटा पावर ऑड में, चाहे आप एक तीन लिख दो, एक तीन, तो एक तीन क्या होता है, विषम होता है। अगर विषम पावर है तो मैक्सिमम प्लस इंफिनिटी और मिनिमम माइनस इंफिनिटी। लेकिन अगर इनकी पावर इवन है, ये स्पेशल केस है, अगर इनकी पावर इवन है, इवन है, इवन है, यानी सम संख्या है, इवन है, इवन का मतलब सम संख्या है, तो याद रखना मैक्सिमम तो प्लस इंफिनिटी होगा, मिनिमम इनका वन होता है। ये आपको याद रखना पड़ेगा, और अगर आपने नहीं याद रखा तो आप स्वयं जिम्मेदार हैं। ये बात अच्छे से याद रखना, अच्छे से याद रखना, ठीक है, अच्छे से याद रखना, ठीक है। पहले बोलो हाँ कि सर हम याद रखेंगे, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में दोस्तों, अब हम पढ़ेंगे टाइप नंबर वन। जी हाँ दोस्तों, टाइप नंबर वन देखिए कैसे कहता है A sine theta B cos theta का मैक्सिमम क्या होगा। अब आपको तैयार करना पड़ेगा कि मैक्स और मिन क्या होता है, जो लिखवा दे सीधे याद करो। इसमें क्या है, ये पैटर्न का जब आपको क्वेश्चन दिख जाए A sine theta plus B cos theta, तो इसका मैक्सिमम होता है प्लस का under root A square plus B square, और मिनिमम इसी में बस सिर्फ माइनस लगा दो, ये होता है।
सेवन टाइप के क्वेश्चन होंगे। पहला टाइप आप समझ गए, पहले बोलो हाँ। टाइप वन में A sine theta B cos theta maximum और मिनिमम। अब जैसे ये क्वेश्चन है, अब ये तीन चार है तो तीन चार ट्रिपलेट्स या तीन का स्क्वायर चार का स्क्वायर तो रूट में आप नहीं करोगे, तीन का स्क्वायर चार का स्क्वायर, तो ये ट्रिपलेट्स हो गया पांच, यानी प्लस का पांच इसका मैक्स हो जाएगा, और अगर मिन बोला जाए तो माइनस का पांच। अब यहां ट्रिपलेट्स नहीं है तो यहां सॉल्व करना होगा कैसे, दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, नौ चार तेरह, यानी प्लस का रूट तेरह इसका मैक्स हो जाएगा और माइनस का रूट तेरह इसका मिन हो जाएगा। यहां पर आ जाओ, यहां पर बीस ऐसे, अब ये ट्रिपलेट्स पे काम कर जाएगा। सात चौबीस तो सात चौबीस पच्चीस, उनचास साढ़े चौबीस, हाँ सात चौबीस पच्चीस, सात चौबीस पच्चीस ट्रिपलेट्स होता है तो पच्चीस आ जाएगा। तो एक बार प्लस का पच्चीस कर देना, एक बार माइनस का पच्चीस कर देना, तो ये पैंतालीस हो गया और माइनस का पांच, जो बड़ा वो मैक्स और जो छोटा वो मिन। पहले बोलो हाँ। तो ये चीजें आप क्लियर से समझो, बीस माइनस समझ गए ना, कल को ये कह दो तो जो बड़ा वो मैक्सिमम, जो छोटा वो minimum. Type number one clear, main motto ये है। टाइप नंबर टू कुछ ऐसा, ये जो पैटर्न का क्वेश्चन है ये railway में भर भर के आता है, टाइप वन टाइप टू भर भर के आता है, ठीक है, ये railway में ज्यादा आता है, एसएससी में भी बहुत आता है। एक चीज समझो, इसमें आपको कुछ नहीं करना, अगर इस पैटर्न का क्वेश्चन है ए और बी में जो बड़ा दिख जाए, अगर ए बड़ा तो ए मैक्सिमम, बी बड़ा तो बी मैक्सिमम, ए बड़ा तो ए मैक्सिमम, चौथा सजा लो। इफ ए बड़ा है बी से तो मैक्स ए हो गया, या बी बड़ा है मतलब ए बड़ा है बी तो ये मैक्स ये मिन, या इफ बी बड़ा है ए से तो मैक्स क्या हो गया, बी हो गया, और मिन क्या हो गया, ए हो गया। मोटा मोटा, इसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। अब क्वेश्चन क्या है, तीन सात, तो सात बड़ा है तो ये मैक्स हो गया इसका, मिनिमम पूछा जाए तो तीन, मुद्दा खत्म, ऐसे ही करो, बेसिक नहीं जानो कोई फायदा नहीं। अब जैसे यहां पर क्वेश्चन है तीन सात, तीन सात, तो मैक्सिमम क्या है सात, मिनिमम क्या है तीन। अब यहां देखो, यहां बच्चा घबरा गया, सर क्या करेंगे, कुछ नहीं करना, इसको ऐसे करो, बस ये बीस ऐसे रखो, ये क्या लिखा है माइनस चार, भाई पैटर्न तो वही है, ये चीज तो वही है, माइनस चार तो माइनस चार कर दो, ये प्लस है तो बीस प्लस ग्यारह कर दो, बीस में से चार गया सोलह, ये इकतीस। अब जो बड़ा वो मैक्सिमम, जो छोटा वो मिनिमम। अब जैसे ये चीज है तो इसको ऐसे लिख दो चवालीस।
माइनस का अड़तालीस, तो माइनस अड़तालीस ऐसे, तो माइनस का ये चार हो गया। और यहां देखो चवालीस ऐसे, माइनस का पचास ऐसे, माइनस का छह। अब यहां मुद्दा है क्या, जो बड़ा है मैक्सिमम, जो छोटा है मिनिमम। दोस्तों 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 एक चीज देखो, ये माइनस का चार, ये माइनस का चार बड़ा होता है माइनस छह से, तो ये मैक्सिमम है, ये मिनिमम है, ये याद रखना। इसीलिए इस क्वेश्चन को हमने शामिल किया है। कल को आप गलत ना करो, पहले बोलो हाँ। कि चीजों को सीखिए बहुत तेजी से, और बड़ा प्यारा क्वेश्चन आपको मैक्सिमम मिनिमम का हमने बताया है, आग लगा दिया है, आग लगा दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, टाइप नंबर थ्री को पढ़ेंगे। जी हां दोस्तों, टाइप नंबर थ्री को पढ़ेंगे बहुत अच्छे से। ये टाइप थ्री क्या है इसको जानेंगे, टाइप थ्री को जानेंगे। टाइप थ्री क्या होता है, टाइप वन और टाइप टू का मिक्सअप है, यानी दोनों का योग है। जैसे ये क्वेश्चन है तो वही पैटर्न में देखो, देखा जाए तो हाँ दोनों का योग है। जैसे आठ, आठ का मतलब होता है दो का क्यूब, तो ये हो जाएगा। सोलह, सोलह मतलब दो की पावर चार, ये हो जाएगा। पहले बोलो हाँ, तीन साइन थीटा प्लस चार कॉस थीटा। अब इसको जोड़ेंगे क्योंकि सेम पावर तो जुड़ेगा, यानी दो की पावर तीन साइन थीटा चार कॉस थीटा। तो ये तो टाइप नंबर वाला वन हो गया, इसका मैक्स प्लस का पांच, मिन माइनस पांच, तो दो की पावर पांच इसका मैक्सिमम हो जाएगा और दो की पावर माइनस पांच इसका मिनिमम हो जाएगा। पहले बोलो हाँ, तो ये सीख गए। इसी पैटर्न पे जैसे बत्तीस लिखा है तो बत्तीस क्या होता है, दो चार आठ सोलह बत्तीस, यानी दो की पावर पांच बत्तीस। पहले बोलो हाँ, दो की पावर पांच, और ये साइन थीटा हो गया, ये दो की पावर बारह, हाँ बारह कॉस थीटा हो गया। सेम बेस है तो पावर जुड़ जाएगी, सेम बेस है तो पावर जुड़ जाएगी, और जब पावर जुड़ गई तो पांच बारह तो ट्रिपलेट से प्लस का तेरह माइनस का तेरह, यानी दो की पावर तेरह प्लस का मैक्सिमम, दो की पावर माइनस तेरह मिनिमम। अब जैसे ये चीज है इक्यासी, तीन की पावर चार साइन स्क्वायर थीटा, तीन की पावर चार, और ये तीन की पावर पांच, तो सेम बेस से जुड़ जाएंगे तो ये पांच कॉस स्क्वायर थीटा। अब ये टाइप नंबर टू इसको देखा था, चार बड़ा की पांच, पांच, तो तीन की पावर पांच मैक्सिमम हो जाएगा और तीन की पावर चार मिनिमम हो जाएगा। इतना आता है, पहले बोलो हाँ। This is the type number three, धुआं धुआं कर देंगे।
टाइप थ्री के बाद टाइप फोर का क्वेश्चन, जी हां बहुत अच्छा है, बहुत पेपर में पाया जाता है। दोस्तों साइन थीटा कॉस थीटा की power n, sine theta cos theta की पावर एन, तो वन बाई टू की पावर एन। अब यहां याद रखना कि इस, इस पैटर्न पे क्वेश्चन दिखे, इसका मैक्सिमम हमेशा वन की power two whole power n, यही इसका मैक्सिमम होता है। मिनिमम डिपेंड करता है एन की वैल्यू पर। अगर पावर ऑड है जिसे विषम कहते हैं तो निगेटिव में, इवन है तो जीरो, सीधे रट डालो। इस पे क्वेश्चन देख लो, जैसे ये क्वेश्चन है, अब ऐसा क्वेश्चन आ जाए कहते मैक्स और मिन बता दो, पावर इवन है तो मिनिमम तो जीरो हो गया क्योंकि इवन पावर है। मैक्सिमम आपको कुछ नहीं करना, एक बटा दो की पावर दो हो गया। अब यहां आ जाओ, बाईस ऐसे आठ ऐसे, इसका मैक्सिमम मिनिमम चाहिए तो पहले तो इसका निकाल लो, तो एक बटा दो की पावर तीन, समझे नहीं, एक बार प्लस लेना एक बार माइनस, तो बाईस ये हो गया, आठ एक बटा आठ, और एक बार माइनस ले लो, सीधी सी बात मैक्सिमम मिनिमम, तो ये तेईस आ गया और ये इक्कीस आ गया। तो जो बड़ा है वो मैक्सिमम, जो छोटा है वो मिनिमम। ये इतने सारे क्वेश्चन एज ए एग्जांपल इसलिए रखे जिससे आप सीख सको। यहां पर हमेशा कंफ्यूजन में ना आना, यहां पर एक बार प्लस लेना एक बार माइनस लेना, और निकालने के बाद जो बड़ा होगा, तेईस बड़ा होता है इक्कीस, तो आप कहोगे तेईस बड़ा है तो यही मैक्सिमम, तो एक बार प्लस एक माइनस कर लेना, क्योंकि ऑड पावर इवन में याद रखना कि ऑड पावर है तो जीरो, अगर यहां चार चार पावर होता तो ये जीरो बाईस हो जाता है इसका मिनिमम, समझ गए? नहीं बाईस ना हो जाता, ना ना ना, अभी भी जीरो, फिर उसके बाद हम निकालते बाईस, क्योंकि यहां पर निकालते तो बाईस, और जब हम ज्यादा वाला लेते तो याद रखना, जैसे यही, जैसे एक क्वेश्चन मैं अपनी तरफ से करा दूं, जैसे ये लिख दिया, हाँ कल को कह दो, जैसे ये है, अब पावर क्या है, चार चार है, तो एक तरीके से इसका मिनिमम देखें तो जीरो होता है, तो चार माइनस जीरो, और मैक्सिमम देखें, अगर मैक्सिमम निकालें तो देखो एक बटा, मतलब एक बटा दो की पावर चार, एक बटा सोलह, तो एक तरीके से चार में से जब जीरो गया तो अब ये मैक्सिमम हो जाएगा, क्योंकि चार में से एक बटा सोलह जाएगा तो ये मिनिमम आएगा। तो याद एक चीज याद रखना, जब आंसर निकालो तो जो बड़ा वो मैक्सिमम, जो छोटा वो मिनिमम, और रूल वो लगाओ अलग, क्योंकि क्वेश्चन के अंत में फिर बदलाव होता है, फिर आप फंस जाओगे, ठीक है, समझ गए। अब जैसे टाइप नंबर पांच, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कुछ नहीं है यहां पर, क्या है, इवन पावर, इसे हमेशा याद रखना, टाइप पांच हमेशा इवन पावर का ही होता है, बहुत पेपर में आता है इवन पावर।
इसमें याद रखना इसका मैक्स हमेशा वन होता है। अगर इनकी पावर इवन है तो मैक्स हमेशा वन होता है। मिनिमम डिपेंड करता है थीटा बराबर 45 डिग्री पर। थीटा बराबर 45 पे इसका मिनिमम डिसाइड होता है। दोस्तों एक एक चीज, एक एक बात को समझो। अब इसका कहते हैं मैक्सिमम, तो मैक्सिमम तो वन है, ज्यादातर मैक्सिमम ही पूछता है, इसका भी मैक्स वन होगा, इसका भी मैक्स वन होगा। बट अगर मिनिमम कह दे तो थीटा बराबर 45 इसमें रखना, जो वैल्यू आएगी वही मिनिमम। यहां पर भी थीटा बराबर 45 रखना, जो आएगा वही इसका मिनिमम। ये आप स्वयं से कर लेना। टाइप नंबर सिक्स बहुत आता है। इसमें क्या होता है, arithmetic mean greater than equal to geometrical mean, कुछ ऐसा बनता है। अब ये किसमें, जैसे क्वेश्चन आपको दिख जाए A tan square theta B cot square theta, तो इसमें क्या होता है, ये under root two A M, हमेशा याद रखना ये हमेशा मिनिमम वैल्यू होगी, ये मिनिमम वैल्यू होगी इसकी, ये हमेशा मिनिमम वैल्यू होगी। और ये जो पैटर्न ज्यादातर यूज होता है वो तब यूज होता है जब टेन थीटा के साथ कॉट थीटा हो, क्योंकि इनका इंटू वन होता है, सेक थीटा के साथ कॉस, कॉस थीटा हो तो इसका वन होता है, और, और साइन के साथ कॉसेक हो, ये इंटू है तो वन होता है, इन दोनों का इंटू, इन दोनों का इंटू इन वन होता है। याद रहे जब भी साइन कॉस को छोड़कर बाकी क्वेश्चन में कुछ भी दिख जाए, हमेशा याद रखना उसका मैक्सिमम प्लस इंफिनिटी होता है, इसलिए कभी नहीं पूछेगा मैक्सिमम, हमेशा मिनिमम पूछेगा। सिर्फ साइन और कॉस वाले क्वेश्चन में हमसे मैक्सिमम मिनिमम पूछता है, बाकी इनको छोड़कर, साइन कॉस को छोड़कर कोई भी क्वेश्चन हो हमेशा मिनिमम इसीलिए पूछता है। ये टाइप नंबर सिक्स है। इसी का एक एडवांस वर्जन, इसी में टाइप सिक्स में एडवांस वर्जन ये अलग से लिखा है। अलग से क्यों लिखा है, यहां पर थोड़ा सा खेला होता है इसलिए लिखा है। याद रखना ये भी टाइप सिक्स में ही है। ए साइन स्क्वायर थीटा, देखो ए साइन के साथ है और बी कॉसेक के साथ है। अगर जब ए साइन के साथ आ जाए और ए बड़ा हो बी से तो मिनिमम इसका two under root A B होता है, minimum two under root B होता है। और अगर बी बड़ा है ए से तो मिनिमम ए प्लस बी होता है। ये याद रखना। सेम चीज इसमें भी है कि ए बड़ा है बी से तो minimum two under root A B, मतलब यही लगेगा ये वाला, और अगर ऐसा तो मिनिमम ए प्लस बी, ये याद रखना है। और टाइप नंबर सेवन, अंतिम टाइप, सीधे A sec square theta B cosec square theta, अगर इस पैटर्न का क्वेश्चन दिख रहा है, जैसे ज्यादातर यही क्वेश्चन आया फोर सेक स्क्वायर थीटा और आ, फोर लिख दिया, चलो nine cosec square theta. इनमें हमेशा मिनिमम पूछेगा क्योंकि मैक्सिमम हमेशा इंफिनिटी होता है। ये तो ये अंडर रूट फोर तो ये टू हो गया, अंडर रूट नौ तो तीन हो गया, स्क्वायर पच्चीस इसका मिनिमम होगा। समझ गए? एक चीज और ध्यान दो सभी लोग, ये चार क्वेश्चन मैंने रखे हैं railway NTPC लेटेस्ट क्वेश्चन, धुआं धुआं हो जाएगा। देखो कितना फर्जी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। कहता लीस्ट मतलब minimum value, minimum value, minimum value, minimum, तो सेम पैटर्न इसमें तीन, दो और तीन में कौन, तो दो छोटा, ये मिनिमम। इसमें कौन छोटा, ग्यारह बारह, ग्यारह छोटा। इसमें कौन छोटा, चार छोटा। इसमें कौन छोटा, दो छोटा। और अलग-अलग डेट के क्वेश्चन से आप देख सकते हैं। बोलो हाँ। तो दोस्तों जो बच्चा railway की तैयारी कर रहा है उसके लिए यहीं तक सेशन है, यहीं तक सेशन है, ठीक है। सिर्फ railway की तैयारी, बस जितना अभी पढ़ा दिया उतना ही railway के लिए मोर देन इनफ है थ्योरी के साथ। और अगर हम आगे बढ़ेंगे, अभी बहुत सारे क्वेश्चन है, बहुत सारे, वो कराएँगे अलग, तो वो अलग से वीडियो यूट्यूब में अपलोड करेंगे। railway के लिए इतना ही अपलोड होगा। तो अगर आपको सेशन पसंद आया है, लाइक शेयर कमेंट करके जरूर बताइए। जी हां।